बहुत शानदार टर्निंग रेडिएशन है इस ट्रैक्टर का इस श्रेणी में। तो इस ट्रैक्टर का जो इंजन है 2000 स्टैंडर्ड आरपीएम तक बढ़ करता है।
तो इस ट्रैक्टर हम इस ट्रैक्टर
में जो है आपको काफ़ी ज़्यादा तगड़ा देख सकते हैं। यहाँ पर पावर स्टीयरिंग और हाइड्रोलिक का पंप मिल जाता है।
डॉल्सन कंपनी
एयर फिल्टर मिल जाता है जो कि चोक सेंसर के साथ में आता है और डॉल्सन कंपनी का जो एयर फिल्टर है बड़ी बड़ी कंपनियों जैसे बीएमडब्ल्यू और मर्सिडीज जैसी गाड़ियों में यूज़ किया जाता है। हैवी ड्यूटी कंपनी फिटेड पचहत्तर के का फ्रंट बम्पर मिल जाता है।
इस ट्रैक्टर
में जो है आपको डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल भी मिल जाते हैं, जिससे आप इस ट्रैक्टर में सबसे ज़्यादा तगड़े heavy duty company fitted non adjustable front axle मिलते हैं।
इस श्रेणी के बड़े
Dual acting hydraulic type power steering मिल जाती है।
शानदार
एकदम कंफर्ट वाला आपको इस ट्रैक्टर का जो है फुट स्टेपर मिल जाता है।
श्रेणी का सब
सबसे ज़्यादा तगड़ा चार सिलेंडर का इंजन मिल जाता है।
सैतालीस है
पावर का मल्टी गियर स्पीड बहुत शानदार तगड़ा परफॉर्मेंस करने वाला पीटीयू मिल जाता है।
टॉपलिंग
होल्डर बार जो है आपको इस ट्रैक्टर में automatically depth and draft control bar के साथ heavy duty company fitted canopy मिल जाती है।
में आता है।
फुली सिंक्रोमैक्स पंद्रह फॉरवर्ड पंद्रह रिवर्स गियर ऑप्शन के साथ में आने वाले साइड शिफ्ट गियर बॉक्स मिल जाते हैं।
तो दोस्तों इस
ट्रैक्टर का फुल डिटेल रिव्यू करने से पहले सबसे पहले हम इस ट्रैक्टर के कुछ तगड़े फीचर्स के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर में जो है आपको dual acting hydraulic type balanced power steering मिल जाती है। और डुअल एक्टिंग पावर स्टेयरिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है कि कभी पाँच दस साल में यदि इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग में कोई काम आता है तो किसी एक पार्ट्स को कोई भी पार्ट्स जो है ख़राब होता है, जिससे किसान की जो सर्विसिंग कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। जबकि इंडिपेंडेंट पावर स्टेयरिंग में आपको पूरा जो है independent hydraulic power steering change करना पड़ता है, जो कि पैंतीस सौ से लेकर चार हज़ार के बीच में होता है। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो है आपको heavy duty company fitted non adjustable front axle मिल जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा तगड़ी परफॉर्मेंस के लिए जो है ये फ्रंट एक्सल जान माने में जो है आपको कंपनी फिटेड हैवी ड्यूटी पचहत्तर के का फ्रंट बम्पर मिल जाता है।
इस ट्रैक्टर आते हैं।
डॉल्सन कंपनी का जो है आपको इस ट्रैक्टर का एयर फिल्टर मिल जाता है और ये जो एयर फिल्टर है चोक सेंसर के साथ में आता है, जिससे इस ट्रैक्टर के एयर फिल्टर में यदि कभी कचरा चला जाता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन जो है हमें इस ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिलती रहती है। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर का रेडिएटर है, इस ट्रैक्टर का रेडिएटर काफ़ी बड़ा मिल जाता है। इस ट्रैक्टर के कूलेंट सिस्टम को जो है काफ़ी तगड़ा बरकरार रखता है। यदि हम बात करें और थोड़े तगड़े फीचर्स की तो यहाँ आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर में जो है आपको काफ़ी बड़ा जो है इस ट्रैक्टर का हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग ऑयल का जो है पंप मिल जाता है। यहाँ जो है आपको इस ट्रैक्टर का सेपरेट इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाता है। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर का जो साइलेंसर है आपको ठीक जॉन डियर की तरह आने वाले ट्रैक्टर का मिलता है, जो कि काफ़ी शानदार और तगड़ी परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बारह वोल्ट चवालीस एम का अल्टरनेटर मिल जाता है।
बात करें दोस्तों यदि दोस्तों
और इस ट्रैक्टर के इंजन की बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको पैंसठ हार्स पावर का चार सिलेंडर नेचुरली स्पीडेड इंजन मिल जाता है, जो कि 540 से लेकर इक्कीस सौ स्टैंडर्ड आरपीएम तक वर्क करता है। और इस ट्रैक्टर का जो इंजन है वाटर कूलेंट इंजन के साथ में आता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के separate engine oil diesel filter की जो है पोजीशन मिल जाती है।
साथ ही दोस्तों इस है।
ट्रैक्टर में आप देख सकते हैं यहाँ कंपनी ने जो है इसकी इस यहाँ पर जो है आपको बारह वोल्ट ढाई किलो वाट की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाती है और कंपनी ने जो है यहाँ पर आपको सिक्योरिटी गार्ड लगा के दिया है, जिससे इस ट्रैक्टर के बारह वोल्ट सेल्फ स्टार्टर में जो है किसी भी तरीके से पानी नहीं जाता। और यहाँ देख सकते हैं कंपनी ने टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए काफ़ी बड़ा जो है आपको टूल बॉक्स दिया है।
जिससे इसमें जो है आपको काफ़ी सारे टूल वगैरह स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर हमारे लिए जो है महिंद्रा की तरफ से आने वाले महिंद्रा नोवो 655 DI का फुल डिटेल रिव्यू लाइए। दोस्तों ज़्यादा बड़ी बात नहीं करते, अपनी श्रेणी में महिंद्रा का ये जो ट्रैक्टर है बहुत शानदार तगड़ी परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है और हमारे यहाँ की शुद्ध भाषा में बोला जाए तो इस ट्रैक्टर को रखना मतलब पड़ा को पालने के बराबर है, क्योंकि इस ट्रैक्टर की जो मतलब परफॉर्मेंस है बहुत तगड़ी है और जो फ्यूल कंजप्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा शानदार है महिंद्रा के इस ट्रैक्टर का इस श्रेणी के अंतर्गत। तो यदि हम बैजिंग की बात करें तो यहाँ जो है आपको महिंद्रा की थ्री में बैजिंग मिल जाती है, नोवो 655 DI की बैजिंग मिल जाती है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको डी जी सेंस फोर जी की बैजिंग मिल जाती है, यहाँ पर जो है आपको पी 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 की बैजिंग मिल जाती है। और ये जो ट्रैक्टर है फोर डब्ल्यू डी में है तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के फोर व्हील ड्राइव की बैजिंग मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर का जो लुक है बहुत ज़्यादा अग्रेसिव और अट्रैक्टिव लुक के साथ में आता है। फ्रंट में यदि हम बात करें लुक की तो यहाँ पर जो है आपको महिंद्रा का डेलिकेटेड लुक और लोगो मिल जाता है। राइट तरफ में भी जो है आपको यहाँ पर नोवो की बैजिंग, पाँच छः सौ पचपन डी आई की बैजिंग और महिंद्रा की बैजिंग मिल जाती है। दोस्तों अब हम बात करते हैं इस ट्रैक्टर के थोड़े और फीचर्स की। तो यदि उससे पहले आप वीडियो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बात ट्रैक्टर में टायर साइज़ की, तो इस ट्रैक्टर में जो अगला टायर है नौ पचास बाई चौबीस टायर साइज़ के साथ में आता है।
बात कर लेते हैं कर लेते
साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो है आपको पिछला टायर सोलह नौ अट्ठाईस टायर साइज़ के साथ में आता है। और दोस्तों इस ट्रैक्टर का जो फुट स्टेपर है महिंद्रा का डेलिकेटेड फुट स्टेपर है, काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी मिल जाता है। देख सकते हैं बहुत तगड़ा जो है आपको इस ट्रैक्टर का फुट स्टेपर मिल जाता है। साथ ही इस ट्रैक्टर का जो प्लेटफॉर्म है बिल्कुल समतल प्लेटफॉर्म मिल जाता है, जिससे इस ट्रैक्टर का जो कंफर्ट है बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है इस श्रेणी के अंदर। और इस ट्रैक्टर में आप देख सकते हैं काफ़ी सारा जो है काफ़ी शानदार जो है इस ट्रैक्टर की प्रीमियम आपको इस ट्रैक्टर के फेंडर का लुक मिल जाता है। यहाँ पर जो है कंपनी ने बहुत तगड़ा जो है गैप मेंटेन करके रखा है। देख सकते हैं नौ इंची का जो है आपको यहाँ पर गैप मिल जाता है, जिससे इस ट्रैक्टर के जो फेंडर है मचा हुआ या पर्लिंग करते समय बिल्कुल भी नहीं बुझते। और यहाँ पर जो है कंपनी ने पैसेंजर का काफ़ी खास तौर से ध्यान रखा है। इसका जो पैसेंजर ग्रैब हैंडल है चार जगह से सपोर्टिंग बार वाला मिल जाता है, जिसकी जो लाइफ है काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग मिल जाती है। और दोस्तों इस ट्रैक्टर का जो ग्रैब हैंडल है बहुत ही बड़ा आपको एकदम तगड़ा ग्रैब हैंडल मिल जाता है। और यहाँ पर भी जो है कंपनी ने एक और ग्रैब हैंडल दिया हुआ है, जिससे आप दोनों ग्रैब हैंडल को पकड़ के इस ट्रैक्टर के प्लेटफॉर्म में चढ़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है कैनोपी वगैरह भी आप इस ट्रैक्टर में यदि चाहें तो लगवा सकते हैं। और इस ट्रैक्टर का ये जो म्यूजिक सिस्टम है हमारे भाई ने लगवाया हुआ है, पचास हज़ार रुपये का म्यूजिक सिस्टम पड़ा है, बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस है। और इस ट्रैक्टर का जो म्यूजिक सिस्टम है वो भी हम चेक करके आपको दिखाएंगे। अब चलिए अब हम चलते हैं इस ट्रैक्टर के ऊपर और बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के गियर बॉक्स की और भी फीचर्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ट्रैक्टर का जो प्लेटफॉर्म है बिल्कुल समतल है, काफ़ी सारा गैप मिल जाता है। सीट जो है आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है सीट मिल जाती है, बहुत कंफर्ट जो है इस ट्रैक्टर की सीट है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में हैंड कुशन मिल जाते हैं, जिससे आपको इस ट्रैक्टर का जो कंफर्ट है और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। और दोस्तों अब हम बात करें इस ट्रैक्टर की यदि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको डिजिटल और एनालॉग दोनों तरह का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जिसमें आपको इस ट्रैक्टर की फ्यूल इफिशिएंसी, ट्रैक्टर के temperature, oil temperature, battery service reminder, tractor के आरपीएम और साथ में इस ट्रैक्टर के बहुत ही सारे सेंसर की जो है आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। और दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो पैंसठ लीटर की आपको जो है इस ट्रैक्टर में फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है, जिससे ये ट्रैक्टर दिन भर बड़े आराम से चलता है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं लाइट और इंडिकेटर का जो है पूरा कंट्रोल मिल जाता है, जिससे आप इसकी जो ड्राइविंग है और भी ज़्यादा कंफर्ट हो जाती है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग में महिंद्रा का लोगो मिल जाता है, हैंड एक्सीलेटर यहाँ पर मिल जाता है। और ये जो ट्रैक्टर है सुपर शटल गियर के साथ में आता है, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का सुपर शटल गियर मिल जाता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में किसी भी गियर में आगे और किसी भी गियर में पीछे जा सकते हैं। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको Y B type disc brake मिल जाते हैं, जिनकी जो परफॉर्मेंस है बहुत ज़्यादा तगड़ी है। और इस ट्रैक्टर के जो पैडल हैं सस्पेंडर टाइप मिल जाते हैं, जिससे इनकी जो ऑपरेटिंग है और भी ज़्यादा शानदार हो जाती है। और ये जो ट्रैक्टर है इसमें मिलता है आपको डबल क्लच, मतलब ट्रैक्टर चलाने के लिए सेपरेट क्लच और इस ट्रैक्टर में पीटीयू चलाने के लिए सेपरेट क्लच मिल जाता है। गियर की यदि हम बात करें तो ड्राइवर के राइट साइड में आपको इस ट्रैक्टर के मेन चार गियर मिल जाते हैं और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का हाइड्रोलिक लीवर मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है इस ट्रैक्टर का डिफरेंशियल गियर मिल जाता है। तो ड्राइवर के लेफ्ट साइड यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के लो, हाई और मीडियम के गियर मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का सेपरेट पीटीयू का क्लच मिल जाता है और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का ब्रेक लॉक का लीवर मिल जाता है। और दोस्तों यदि आप इस ट्रैक्टर में फोर व्हील ड्राइव, ये जो ट्रैक्टर है फोर व्हील के अंदर में आता है, तो यदि आप इस ट्रैक्टर में फोर व्हील और टू व्हील दोनों का मजा ले सकते हैं। उसका जो गियर है आपको यहाँ पर सीट के नीचे मिल जाता है और इस ट्रैक्टर की जो सीट है आपको मल्टी एडजस्टेबल मिल जाती है, जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में गियर की बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको 15 रिवर्स 15 फॉरवर्ड गियर मिल जाते हैं और इस ट्रैक्टर में जो है आपको फुली सिंक्रोमैक्स गियर बॉक्स मिलता है, जो कि कारों में यूज़ किया जाता है।
करते हो।
और सिंक्रोमैक्स गियर बॉक्स जो है काफ़ी शानदार और स्मूथ परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है।
श्रेणी में है।
साथ ही दोस्तों अब हम चलते हैं इस ट्रैक्टर के पीछे और बात करेंगे इस ट्रैक्टर के और भी ज़्यादा फीचर्स की। तो यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारा एक और ब्लॉगिंग से रिलेटेड चैनल है इंद्रजीत ब्लॉग्स, उसको भी यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के पीछे की तरफ के फीचर्स की। तो यहाँ पर जो है आपको महिंद्रा का डेलिकेटेड लुक मिल जाता है। और यदि हम पीछे की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ट्रैक्टर में जो है आपको डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल भी मिल जाते हैं, जिससे आप इस ट्रैक्टर में बड़े-बड़े Agriculture Equipment जैसे एम बी प्लाऊ वगैरह बड़ी ही आसानी के साथ ऑपरेट कर सकते हैं। टॉपलिंग होल्डर बार जो है आपको इस ट्रैक्टर में automatically draft and draft control bar के साथ में आता है। इस ट्रैक्टर में एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार मिल जाता है। रिफ्लेक्टर की जो पोजीशन है काफ़ी शानदार जगह में प्लेस की गई है। साथ ही में यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में एक और टूल मिल जाता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर में और भी ज़्यादा टूल को स्टोर करके रख सकते हैं। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का जो लीवर है यहाँ पर मिल जाता है, जिससे आप इस ट्रैक्टर के डिस्ट्रीब्यूटर लीवर को आगे और पीछे दोनों जगह से कंट्रोल कर सकते हैं। और दोस्तों इस श्रेणी का सबसे ज़्यादा तगड़ा परफॉर्मेंस करने वाला तैंतालीस हार्स पावर का मल्टी गियर स्पीड 12 फॉरवर्ड 15 रिवर्स गियर ऑप्शन के साथ में आने वाला पीटीयू मिल जाता है। और दोस्तों इस ट्रैक्टर के यदि हम स्टेप बार की बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो है आपको टेलीस्कोपिक टाइप स्टेप बार मिल जाते हैं। साथ ही इस ट्रैक्टर के यदि हम एफ एस सी कंजप्शन की बात करें तो इस ट्रैक्टर में इस श्रेणी का सबसे ज़्यादा तगड़ा दो सौ अड़सठ किलोवाट का एफ एस सी, साथ में बयालीस दशमलव एक यानी कि तैंतालीस हार्स पावर का multi gear speed P D U मिल जाता है। और दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में थोड़े से और फीचर्स की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर हैवी ड्यूटी आपको इस ट्रैक्टर के रियल एक्सल मिल जाते हैं।
काफ़ी ज़्यादा में।
और इस ट्रैक्टर की जो बैक लाइट है आपको गोल मिलती है और ये जो बैक लाइट है काफ़ी ज़्यादा तगड़ी और बेहतर विजिबिलिटी देती है आपको रात के समय। और दोस्तों इस ट्रैक्टर में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको कैनोपी वगैरह लगाने के भी ऑप्शन मिल जाते हैं। इस ट्रैक्टर में जो है आपको company fitted heavy duty canopy भी मिल जाती है, जिसको यदि आप इंस्टॉल कराना चाहें तो अलग से इंस्टॉल करा सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आज महिंद्रा 655 D I four wheel drive की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय जवान जय किसान।